अधिक यात के चीप्टर आपका Synthence Pattern तो इस पर हम चर्चा करते हैं सबसे पहले Synthence की बात करते है तो रचना के आधार पर Synthence को चार भागों में बाटा गया है इस पर फिर से सुनेगे रचना के आधार पर Synthence को चार भागों में बाटा गया है on the basis of structures sentences are divided into four parts चार भाग में कौन कर है? यहां ध्यान से देखेंगे यह चार जो पार्ट है ध्यान से देखेंगे पहला को हम बोलते हैं simple sentence पहला है simple sentence दुसरा है compound sentence तिसरा है complex sentence और चौथा है जो इस दोनों को मिलाते हैं compound complex sentence या इसको हम बोलते हैं mixed मिला हूँ mixed sentence sentence ध्यान दीजे हम बता है कि रचना के आधार पर sentence को जार भागों में बाटा गया है जो पहला क्या है simple sentence दुसरा क्या है compound sentence तिसरा क्या है complex sentence और चौथा क्या है compound complex इसको बोले तो mixed sentence भी कहा जाता है को दीकर चलिए इससे पहले मैं तुमको यह बता दो कि आखरी sentence आया कहां से sentence कैसे बनता है sentence कहां से आया तो sentence कहां से आया इसको समझने के लिए हम थोड़ा निचे आइए और यहां देखेंगे sentence clause से बनता है sentence क्या चीज़ा बनता है clause से clause के मतलब होता है उपवाक्य clause के मतलब क्या होता है उपवाक्य और उपवाक्य का मतलब होता है उपवाक्य का एक भार जैसे यहां देखिए हम बना है अगर तुम परोगे तो अगर तुम पढ़ोगे तो पास हो जाओगी तो अई में काईगो कलोज दू और वाकिक है यारी एक सेंटेंस में दो या दो से अधी कलोज हो सकता है दूसरा अगर तु नहीं पढ़ोगे तो इस वाकिय में कलोज कितना है तो कलोज का मतला होता है उपवाक्य, क्लोज का क्लोज का बतला होता है उपवाक्य, मने वाक्य का एक भाग जैसे यहां हम देखते हैं We eat, so we may live हम लोग खाते हैं इसलिए कि हम लोग चीज सके ताई में क्लोज का एक हो, दू क्लोज कितना क्लोज है, दू क्लोज है ठीक है? तुरा से तौआ होगे अच्छो, तो यहां देखो तो इसमें कितने क्लोज है? ठीक क्लोज है We eat, so we may live the क्लोज दू वोगा सेंटेंज कुडा मिला के काई को? एक ही सेंटेंज है तो क्लोज किसे करते हैं समझ में आजे? क्लोज क्यों मतलब होता है उपुवाखे वाख לה का एक अभाराब अब एक क्लोज और आया की क्लोज इंटेंपनता कहां से? जैसे, सिंटेंस बना कहां से, क्लोज से क्लोज कहां से बनता है? तो कहां दिखिएगा क्लोज बनता है गुँगा कंजंव सं से क्लोज का से बनता है ? सट वां आद ये क्लोज से स्ट वांसे पार से बना शेंपिस जरेक्षा हुआ fabrics कंजक्षन के मुखेलूरुक दू वह आपाने को मुखेलूरुक से यहां पार अब दो भांदो में रखते हैं ध्यां देयान देंगे थोड़ा सा एक होता है को ओडिनेटिंग कंजंग्शन और एक होता है सब ओडिनेटिंग कंजंग्शन कि सब ओडिनेटिंग कंजंग्शन ध्यानेशन अब एक कोशन और हो सकता है कि सब कंजंग्शन कहां से तो पार्स भेस पढ़े होंगे हम आपको पार्स भेस पढ़ाया थे कि पार्स भेस पीच के आठ भेस होंदें जिसमें कंजंग्शन भी सामिल रहता है कोई दिकरती सब्सक्राइब नहीं चलिए आगे देखते हैं जिस परकार हम बात करते हैं जिस परकार सेंटेर्स को करे भागों में बाते हैं चार भागों में उसी परकार क्लोज को भी चार भागों में बाते हैं यानि कि क्लोज के यहां देखते हैं को यहां देखते हैं को यहां देखेंगे एक होता है वो प्रिंस्पल क्लोज है इसकी चर्चा हम बहुत बागी होगी है प्रिंस्पल को हम एक और नाम से जानते हैं प्रिंस्पल क्लोज को हम मेन क्लोज भी कहते हैं वो दिकत है प्रिंस्पल या मेन पहला यह हो गया है दूसरा हो गया हो का ओडिनेट क्लोज क्या कहेंगे इसको दूसरा है का ओडिनेट क्लोज को ना裁? Coordinate CL CL का मतलब यहां हो गया Glodge तीसरा है Subordinate Glodge जोटोइ पढ़ेंगे सो AbonION Subordinate Glodge और चौथा देखेंगे चवता है Parenthetical Glodge Glodge चोथा क्या है Parenthetical Glodge तो यहां भी किलियर हो गिए, जिस परकार sentence के कितने फेद होते हैं? चार, ठीक हुआ उसी परकार, यहां, क्लोज के कितने फेद होते हैं? चार, कौन-कौन होता है? ध्यान तिसे दखेंगे, पहला क्या है? प्रिंस्पल या में, ग्लोज, दुसरा क्या है? क्या परेंगे इसको? कौन होते को पम चैनल देंगे क्या परेंगे इसको?還 क्या हैं? क्या समझानों हो समझीए, प्रिंस्पल या में का मतलब ही अगटा है मोख've तो प्रिंस्पल या मेर्ड का मतलब होता है मुख यानि मुख प्रिंस्पल या मेर्ड इसको इसलिए कहा गया कि दुनिया का जितना भी सेंटेंस बनता है सब में यह सामें नाता है ठीक इसलिए इसको प्रिंस्पल या मेर्ड करते हैं अब यहां ऐसे कुशन आएगा कि प्रि प्रिंस्पल या बिर क्लोज किस किस वाक्य में रहता है, तो प्रिंस्पल या बिर क्लोज कैसा क्लोज होता है, जो यहां सारे वाक्यों में पाया जाता है, यह प्रिंस्पल क्लोज सारे वाक्यों में पाया जाता है, चाहे वह सिंपल सेंटेंस हो, चाहे वह कंपाउन सेंटें कुछन आईगा कि principal clause किस sentence में पाया घाता है तो principal clause दुनिया के सब sentence में आ नगमा कोई दिकते हैं kisiko नहीं जाँ आगे चल्देए अब फिर थोड़ा सा बैक से अब यहां हम क्या लिखे हैं coordinating conjunction यहां क्या लिखे हैं suboodioxidating conjunction अब यह सबनता है कॉडिनेटिंग कंजंशन से जो क्लॉज बनता है या दिसे का कॉडिनेटिंग कंजंशन से जो क्लॉज बनता है तो कॉडिनेटिंग कंजंशन से बनने वाले क्लॉज को कॉडिनेट क्लॉज कहा जाता है एक कुशन आएगा कि बोगा coordinate clause की से करते हैं तो सर कॉडिनेटिंग कन्जन से जो clause बनता है या कॉडिनेटिंग कन्जन से जो clause शुरू होता है उस clause को coordinate clause कहा जाता है यानि की coordinate clause begins with coordinating conjunction कोई दिकत है? सेम वही बात नीचे वाले clause से लोगेंगे सबाडिनेटिंग कंजंशन से सुरू होने वाले कलाज को सबाडिनेटिंग कलाज काहा जाता है सबाडिनेटिंग कंजंशन से सुरू होने वाले कलाज को हा जाता है और वह सांग kayak कोडिनेटिंग से बना चमण कोडिनेट कोई दिकत है किसी ऋब नहीं चुर ऑफ चके सब पूछ नहीं, ऐसे कोई और मैं ठेटिकल क्लोज की बात करें, हम ये जेरीनल जेननल पे बहुत हम लोग कांऩ काम सब्स दो लेकिन है इस में को हो слож का, यहां आ पन्स प्र рок क्राटूरीखों की। प्रिंस्पल कोडिनेट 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 कोडि उस sentence को हम क्या करते हैं ? उस sentence को हम compound sentence कहते है कोई दिगल थैं किसे ? समझ गए ? अब यहांसे पी कुछ होगा कि बहुँआ compound sentence में कौन-कौन सा close पाया जाता है compound sentence में कौन-कौन सा close says पाया जाता है तो compound sentence में main clause के साथ-साथ coordinate clause पाया जानता है को दिखने किसको? नहीं नहीं, चलिए आगे चलते हैं ठीक, उसी परकार जब principal clause के साथ coordinate clause मिलता है उसी परकार principal clause के साथ subordinate clause मिलता है तो कौन sentence मिलता है? एक हुष आया, कि complex sentence में complex sentence में हुआने की कौन-कौन से clause दाथी है ठीक कविक किसको कउज को को देश खेशाम को कौन से clause दाथी है तो complex sentence में principal clause के साथust subordinate clause रहता है किसको मिद्फल के साथ coordinate मिलकी तो क्या अब्णक cassette जब principal के साथ subordinate मिल गया.. और यहां तो हम लिखिय दिया हैte compound complex तब compound में क्या है.. ..and complex में क्या है.. याणि कि जब principal के साथ coordinate.. ..ä Current principle के साथ subordinate यो दोनों मिल गया.. तो क्या बद गया.. compound complex, याणि bowlin, कोई दी दिरने? सबूल समझे meant... चोछों समझेंगे, उय बहु हो Yuk प्रिसपल कलॉज मिन चाने को सबुदेंटिक करता है जब कॉरिणियेटकर क्लोज करेंगे जानकारी हमें तो पता सर जालेगे और जब coordinate clause हमें बता चल गया तो को जो बढ़ी आसान तरीका से मैं बताना चाहता हूं कि यहां दूनों ना बन ना है एक ही पन ना है एक ही समझना है यहां answer देने के लिए एक copy हो जाता है जिसकी जानकारी होगी वह रहेगा क्या? Co-ordinating Cognition जो जानते है तो coordinating Cognition जो जै होग जानते है तो को जानते हैं तो coordinating Cognition जो कास्ट जो जानते हैं तो क्या होगी समझन गया जान गया तो कौंपा रजा जाने तो complex भाई जाने तो यह हो पारा कह thirds 17 बेज़, राखन घर नहीत फीट यू अब बात करते हैं कोडिनेट की तो कोडिनेट जो बनता है कोडिनेट जो बनता है कोडिनेट को बनता है वह कोडिनेटिक कर्जंशन के संख्या बहुत कम होती है कोडिनेटिंग कर्णसर को अगर ध्यान पर अगते हैं कोडिनेटिंग कर्णसर अगर हमने याद आजाता है तो जितना आएगा उसम कंपार बली जितना नहीं जानते हो सम्क्राइब आपर याद नहीं तो चलें कोडिनेटिंग कर्णसर को देखते हैं को आडिनेटी कर जाएं सब यहां दिखते हैं and and not लिखना नहीं है जिसी पर लिखना है but or nor either neither is लिखने का नहीं है अभी either or neither nor never delays never delays non delays I will add not only but also it otherwise so never therefore for hence and still देख लिजे, वह एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बान, तीर, चोड़ा, पंड़ा, सुला, सत्रा, अठारा, उनीस, भी से कई स्वाइस, लगभग, इसमें जो वर्ड हम लिखे हैं, इस वर्ड में लगभग, अधिकांस वर्ड आप पहले से क लगदर, और, नाइदर, नौर, निवर दिलीज, नौं दिलीज, अज्व आज, इसमें, इसमेन, इसमेन, कंजनशन Jasva, कीनौ जैनs यॉर्ड खूर, खूर, हम महां फेकांस अग, इसमेन स्वाहम में मैं गजसि discount, इसमेन, जोस умें ट्राइच, द्राहम, इसमें सिल भी सेव अब करुम जुरू होगा वह कौम जुरू होगा? चौदिनेट इस कोडिनेयर्ट कवज जुश वाक्य में रहे गा वह कौना के कौण जुट healthy ? बडिये असानसी बात है इसके एलावा और फ्रकthroughs के दीुट ज़े जाते हैं ऐहां देखेंगे, यही है I am reading but you are plain चलिए, यह वार्क दिया हुआ है और आपसे कुछ भ्रस्ट होगा, क्कूश्न होगा कि भूगा इह उद्धा पताना है कि यह कोन सा सेंटेंस है, क्कॉंपाउंड सेंटेंस है, चलिए अच्छी बात है कॉछा जाएगा कि यह पाउंड सेंटेंज कैसे कैसे हैं क्योंकि पर लगा एक कुछन और पूछा जाएगा कि बट लगया तो कोडिनेट क्लोज जिस वाद तुम हमका पाउंड सेंटेंज होता है कोडिनेट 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 कोडिने किना साहे? Coordinate Clodge निकाल गए? अब एक कुछा और कोब्स होगा कि बहुआ जो बचा हुआ CLAWGE है जो CLAWGE बचा हुआ है उस CLAWGE को हम क्या कहते है? Maynia Prispa-CLAWGE पतो मैं तिक हो क्या क्योंकि पहले सब्सक्टे है कि Prispa-CLAWGE यह कैसा CLAWGE है याले कि compound में भी principal रहता है तो principal compound में कौन को रहता है तो principal के साथ कौन को रहता है coordinate तो coordinate निकाल लिए तब पहुच गया क्या में क्रोश कोई दिकर रहता है में या principal clause भी जाने है principal principle clause और यह दुसरा वाक्य देखे है फिर दो कह यहां He is absent because he is एहां दीजेगा He is absent because he heel principle क्लाज का मतलब होता है principle principle क्लाज में क्या होता दियान जिएगा principle क्लाज में subject और फर्फ होता हम कहेंगे भूगा इंपूरे महिकी की बात करते है He is absent because ही कौन साथिं तो I už सब्हleader कों यह यह अगं कंचेंस और वूरा क्या क्यों इसमें भातायए कर आंना जो mieć कंपंदग joue क्या है यह थे नहीं है तो युद्य में फिट आने के बांट जाने के इंगे तो कप्लेह के क्या रहा से कौम्ध्स कंप्लेक्स ज क technici है कि वाँ से कौर्वाज लाता है? कौर्वार्व. एका मतलब यहां से जो कलोज श्याथ हो रहा है. इन्लों जानने है. सेटैंस तो होग्या안 complex, यहाँ यहां दिखेंक्अ? सेटेंस के हो गया, problem Fix! लेकिन यहां से जो कडोज श्याथ हो रहा है, कोडुध क्लॉज.. हम पूछेंगे। तभूगोगल disso क्लॉज.... कोई जंशण ही नहीं है। नहीं चांते हैं. इसा नहीतीटिक क्लoure जंशण होनेका मतलब कि इस प्रूब होने समाओडिनेट क्लाज गयाने है और जिस वात में समाओडिनेट क्लाज होता है उस वात को कंपलेक्स यारी प्रिस्पल के साथ जब समाओडिनेट आता है उसे अप को सटेंस कलते हैं? complex sentence और subordinate clause निकल गया तब पॉच्छी गया को? main clause अब देखिए, आप coordinate clause निकलना सिख गया है आप subordinate clause निकलना सिख गया है आप principal clause निकलना सिख गया है compound complex निकलना सिख गया कोई दीकत है? इस chapter में मुखिरूम से यही बाते रहती है इस chapter में मुखिरूम से यही बाते रहती है एक बात और तुमको सम्झाना है थोड़ा ध्यान से देखेंगे यहाँ आप देखते हैं रमेस इस माइंगो रमेस इस अब माइंगो इसमेरा टामिंटेस में भी पताय थे यह क्या है subject यह क्या है भर्व यह क्या है object यह बात दों पहले से जाते हैं subject, verb, object अब एक और पार्ट होता है जो देखना है एक होता है subject और एक होता है predicate इसको बोटा-बोटी तॉट पर समझने के लिए हम ऐसे भी सम्झा सकते हैं कि सर subject, verb, object तो जाते थे लेकिन subject, predicate नहीं आते है इस subject, predicate क्या होता है यह बहुत इंपोटेर बात है तो subject, predicate को समझने के लिए इनना कभी हम लिख रहा है थोड़ा सब समझ जाएगे रमेइस इट समझ जाएको यहा कुछ दिखाएगे देगा subject में रमेइस हो गया परफी क्या होगा आपजेक्च में क्या होगा लेकिन जब subject, predicate करते है सब्जेक्च के छोड़ कर भुच्या हुआा पार्थ को subject के छोड़ कर बजिय हुआ पीड़ को क्या करते है सब्जेक्च प्रेडिकЕटывा अब्जेक्च में अंतर समझ थी nellae के नाम से जानते हैं? क्योंसको को bicycle है? सबसंद लाया फिर चरी चुलोगे नहीं ह Nikki तो चरवे थे यहां लेखें धारा पर सेंटेस बइड़ है फिर एला कि आधारा कि आ रहें दंदेज भांडे करे भड़खनेमे नहीं कि सीक्षष़ कहा ज़ीं लेग्स की बात ज करते हैं हाए सेल कॉमा पाšों चाइब नो जामस के लować करते थे फाता है मुद चांथना में होता है उस कुररनाथ के और जैस कॊट अजया उसमें हाईым फिद्णमा सयर्चे होताधर है इससलिए पढ़ा है कि ये हर वाकिय में पाइजाता है इसलिए में छोडरी पीयाたाई क्योंकि कुछ इसलिए पाइजे के सान्य के जाता है इससे अम दिखे बाद हम देखते हैं… क्लोज, स्वाडिनेट्ट क्लोज, पाराग ध्यृट का ख्लोज सुरो में। तो कोड Delhi क्लोज कंध कर भंको कर भंक ठेहे तो यहां दिख़ा कर दाख ऑनिंगे केamp कॉनल आइ जो यहां इस पर कर से हैं and and not but or nor either neither else or else either or never delays not delays as they'll add not only but also it otherwise so therefore hence यह सब कोडिनेटिंग कंजन्सन है और इससे सुरू होने वारे कलोज को हम कौडिनेट कलोज कहते हैं जिस वाके में यह कलोज पाया जाएगा प्रिस्पल के साथ उस वाद को उस सेंटेंस को हम क्या कहेंगे तो फाल सेंटेंस कहेंगे एक राद छोड़ करके इन सारे का जंशन स्कुसूर करके जो अगर आता है वो क्या कहलाता है सबॉडिनेट क्लोज क्योंकि वो किस से बना हुआ रहता है सबॉडिनेटिक का जंशन से बने हुए क्लोज को सबॉडिनेट क्लोज करते हैं और जिस वाक्य में सबॉडिनेट क्लोज होता है प्रिंस्पल मिलता है तो compound complex यानि की big sentence बनता है इंवार प्रिस्टेंज में simple sentence में मुझी कि अब करते हैं तो compound sentence में principal clause के साथ जब coordinate मिलता है तो compound बनता है प्रिस्टेंज के साथ जब subordinate मिलता है आपके examination में इससे कुशन आता है कि वाकिक को चुगिए कौन साथ compound है, कौन सा complex है या sentence clause को चुगिए कौन principle clause है, कौन coordinate clause है, कौन subordinate clause है मुख्य रूप से यही बात पूछी जाती है examination में तो इसको यह याद हो गया, तुमको examination में problem नहीं और इसी बाकों आता है, कौन साथ जाती है या इससे कौन साथ जाती है